हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आज की वीडियो मैंने मॉर्निंग से ही शुरू कर दी है। मैंने कढ़ाई रख ली थी जब अंधेरा सा ही था तभी। आज लास्ट दिन है मावा निकालने का, बस आज लास्ट निकालेंगे, इसके बाद तो फिर मिठाई बनानी है। तो इसमें थोड़ी सी कसर रह रही है, निकलने वाला है बस थोड़ी बहुत देर में। इधर मम्मी ये बड़ा सा बर्तन धो रही है, इसमें रखेंगे चुलाई के लड्डू, इसको धो के रख देंगे, सूख जाएगा। जब मावा निकल जाएगा उसके बाद फिर लड्डू बनाने के लिए चाशनी रख देंगे चूल्हे पे ही। और बच्चे भी अभी सो के उठे हैं, अभी दूध ही पिया है उन्होंने। यहीं पे बैठे हुए थे सारे बच्चे, देखिए किट्टू बैठी है बाहर, तीन बच्चे बैठे हुए हैं बरामदे में। जो निगेटिव कमेंट करते हैं उन्होंने कई बार पूछ लिया है कि आप बस अपने अपने बच्चों को ही दिखाते हो, जेठानी के नहीं। तो यहाँ पे सारे बच्चे हैं, सारे बच्चे अपने ही हैं, ये नहीं कि ये जेठानी के हैं ये मेरे हैं, सब बच्चे अपने ही हैं। जॉइंट फैमिली है, सब मिल के ही रहते हैं, तेरा मेरा कुछ नहीं। तो अभी मम्मी कर रही है लड्डू बनाने के लिए चाशनी की तैयारी। जिस कटोरे से मम्मी पानी डाल रही है इसी से ही बनाती हैं हर बार मिठाई भी। इसमें कहती है कि इसमें एक किलो सामान आ जाता है, तो मम्मी ने इसी का ही नापा कर रखा है। अभी इसी से शक्कर डाल ली है, इसी से पानी डाल ली है। और जब कलाकंद बनाते हैं या फिर बर्फ़ी, इसी से चीनी डालती हैं, इसका बहुत ही फ़ायदा है। जब भी मम्मी को कुछ मिठाई बनानी होती है तो तुरंत इसको ढूँढने लगती है, और अगर ना मिले तो फिर बहुत शोर मचाती हैं। अभी चूल्हे पे चाशनी रख दी है बनने के लिए, और चाशनी भी बन गई थी, थोड़ी देर ही लगी इसको बनने में। और अभी चुलाई निकाल के छान लेते हैं, छान करके बनाएंगे, नहीं तो फिर इसमें किरकल आ जाती है। ऐसा लगता है जैसे रेत पड़ा हो। अगर छाने बगैर बनाए, हम छान के ही बनाते हैं। तो पहले मम्मी छान रही थी, अभी मैं भी अपना काम निपटा के आ गई हूँ, मैं छान दूँगी बाद में, मम्मी तब तक बना लेंगी लड्डू। बच्चे चारों तरफ बैठ गए हैं, इन्हें बहुत शौक़ है चुलाई के लड्डू का, बहुत खुश होके खाते हैं। अब पूरा घर में चुलाई चुलाई रहने वाली है जब तक ये ख़त्म नहीं होंगे लड्डू। और बैठ गए हैं अभी से कि हमें भी मिलेगा, सबसे पहले नहीं मिलेगा एक एक लड्डू, तब जाके यहाँ से उठेंगे। भगवान जी के भोग के लिए निकाल के, गाय के लिए निकाल के, फिर सबसे पहला भोग इनको ही लगने वाला है। उसके बाद तब जाके इनको शांति पड़ेगी। बच्चे ऐसे ही होते हैं, हम भी ऐसे ही थे जब छोटे छोटे थे, हम भी ऐसे ही बैठ जाते थे जब मम्मी बनाती थी कुछ मिठाई चारों तरफ। हम भी छः थे, तीन मेरे चाचा जी के, तीन हम बहन भाई थे, छः बच्चे थे हम भी, और चार हमारे घर में हैं। अब की बार हर बार से ज़्यादा चुलाई मंगाई है, क्योंकि दिल्ली भी जाएगी और जो मेरे देवर हैं उनके वहाँ भी जाएगी, वो मुरादाबाद रहते हैं। अगर मम्मी जाएंगी तो वहाँ भी लेके जाएंगे। मम्मी बोल रही थी कि जाऊँगी मैं भी, पर पता नहीं इनका अभी पक्का नहीं हो पा रहा कब जाएंगी। अभी थोड़ी सी मम्मी ने छान ली थी, इसके लड्डू बना लेंगी, तब तक जो रह गई है उसको मैं छान दूँगी। मेरा काम भी ख़त्म हो चुका था, अभी तो दोपहर का ही शुरू होगा तब करना है, अब सुबह का तो सारा ही ख़त्म हो गया था। तो अभी मैं मम्मी की हेल्प करा दूँगी लड्डू बनवाने में, एक अकेले से नहीं हो पाएगा, बहुत सारी मिठाई बननी है और हमारी फैमिली भी काफ़ी बड़ी है।
और अब तो हमारी और भी बड़ी फैमिली हो गई, बहुत सारे सदस्य और हो गए हैं हमारी फैमिली में। मैं कर रही हूँ बात आप सबकी, आप भी हमारी फैमिली हो तो आप तो हमसे भी पहले हो। आप लोगों के लिए भी मिठाई बनाएंगे, आ जाइएगा। फिर आप लोग बोलोगे कि हमें तो कहा ही नहीं, हमें अपना नहीं मानती। तो मैं आप सबको अपना ही मानती हूँ, अपनी फैमिली मानती हूँ। आप लोग भी आ जाइएगा जन्माष्टमी को, खूब इंजॉय करेंगे, मिठाई खाएंगे और अच्छे से धूमधाम से गोपाल जी का जन्मदिन सेलिब्रेट करेंगे। अभी चुलाई में चाशनी डाल ली थी जो पहले तैयार कर ली थी, गुनगुनी सी हो जाए तभी इसके लड्डू बनते हैं। तो अभी मम्मी ने इसको मिला लिया था। चाशनी इसमें ज़्यादा नहीं मिलानी है, उतनी ही मिलानी है जिससे कि ये मीठे हो सकें। नहीं तो अगर हम ज़्यादा डाल देंगे तो चिपचिपे होंगे और फिर खाने में भी टेस्टी नहीं लगेंगे। इसी वजह से मैंने कभी ट्राई नहीं किया, मम्मी ही बनाती है हर बार, पर मैं इनकी हेल्प करा देती हूँ। अब तो मुझसे भी आ गई, इन्हें देख देख के मैं भी बना सकती हूँ। जब मैं बनाऊँगी कभी तो मैं आराम से बना लूँगी, मुझसे भी आ गई है मम्मी को देख देख के। मेरे घर पे तो मम्मी पहले चुलाई मंगाती थी और ख़ुद से ही भूनती थी, अब तो फिर भी भुनी भुनाई आने लगी है तो सब भुनी भुनाई मंगा लेते हैं दुकान से। नहीं तो पहले मम्मी चुलाई मंगाती थी और ख़ुद से ही भूनती थी। मैं देखती रहती थी कि पता नहीं हमसे भी होगा नहीं ये काम, पर बहुत ही मुश्किल होती थी चुलाई भूनने में। अभी तो आसान हो गया है लड्डू बनाना, क्योंकि चुलाई भुनी भुनाई आ जाती है। और अभी बच्चों का काम देखिए, मैं हम तो वहाँ लड्डू बना रहे थे और बच्चे कैमरा लेके पहुँच गए बाहरली साइड। इधर गाय घूम रही थी, गाय नहीं सॉरी बछिया, ये बछिया घूम रही थी रोड पे। पता नहीं बहुत लोग ऐसे हैं जो बछिया छोड़ रहे हैं, गाय छोड़ रहे हैं और ये बेचारी फिर भटकती रहती हैं। तो बच्चे कह रहे थे कि अपने घर बांध लो इसको, तो हम कहते हैं हाँ बांध लो, ऐसे छोड़ना अच्छा नहीं होता। पता नहीं कौन है जिन्हें दया भी नहीं आती, गौ माता को ऐसे छोड़ देते हैं। पहले तो उनको पालते हैं और फिर जब ये लगता है कि ये किसी काम की नहीं तो उनको छोड़ देते हैं भटकने के लिए। अब तो जगह जगह गौशाला है, अगर छोड़ना ही है तो वहाँ दे के आ जाएं, पर पता नहीं ऐसे ही खोल के और छोड़ देते हैं, फिर ये बेचारी इधर उधर ही भटकती रहती हैं। तो बच्चे अभी पता नहीं कहीं कहीं की वीडियो शूट करेंगे, देखते जाइए आप लोग। गांव में भी पूरे में घुमा दिया इन्होंने और गमलों की भी वीडियो बना ली, पौधों की। और अभी लौट के फिर से आ गए हमारे पास। एक डब्बा ऊपर तक भर गया है, जो बचे हुए हैं वो जाएंगे बड़ी दीदी के यहाँ। उनके वहाँ बहुत काम फैला हुआ है, मिस्त्री लग रहे हैं तो कहीं बनाने का ढंग नहीं है, यहीं से जाएंगे बन के। उनके वहाँ ज़्यादा कोई खाता भी नहीं है, थोड़े से ही मंगाए हैं उन्होंने।
अभी बड़े भाई साहब आए हैं पशुओं के लिए घास लेके, अभी आए थे वो। सवेरे चले जाते हैं काटने के लिए, फिर गर्मी हो जाती है। लड्डू भी बन गए थे सारे। उसके बाद मम्मी ने यहाँ पे डाल दी है चाशनी कलाकंद बनाने के लिए कढ़ाई में। शायद दो किलो चीनी है ये, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है जिससे कि चीनी घुल सके। और जब ये चीनी घुल जाएगी, खूब अच्छे से चाशनी बन जाएगी, उसके बाद इसमें मावा मिलाया जाएगा। व्रत का ये पता नहीं चल रहा कि कौन से दिन का है, मंगलवार का है कि बुधवार का। पर अगर कल का ही हुआ, कल मंगलवार है तो अपना आधा सामान तो आज ही बन जाएगा, फिर ज़्यादा नहीं बनाना पड़ेगा, पेड़े कल बना लेंगे। जिस दिन का व्रत होता है, उस दिन कढ़ाई के सामने बैठना मुश्किल होता है, नहीं बैठा जाता कढ़ाई के सामने। ज़्यादातर मिठाई हम पहले ही बना लेते हैं, पहले दिन ही, उससे आसानी हो जाती है, फिर ज़्यादा मुश्किल नहीं होती बनाने में। और जिस दिन का व्रत होता है, अगर उस दिन ही सारी मिठाई बनाए तो सिर में भी दर्द हो जाता है चूल्हे के सामने बैठे बैठे। बड़ी दीदी नीचे लगी हुई हैं, वो सन्नी कर रही थी गाय को, भैंस को, जो दूध देते हैं पशु, उनका तो बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है, नहीं तो फिर दूध भी नहीं देंगे। अभी इनको सन्नी कर देंगी। वैसे तो रोज़ मम्मी करती हैं, पर आज मम्मी लगी है मिठाई बनाने के लिए, फिर दीदी करने लगी थी। अगर इनका ध्यान नहीं रखेंगे तो ये दूध भी नहीं देंगी और दूध के बिना तो काम नहीं चलेगा बिल्कुल भी तो इनकी बहुत ही ज़्यादा देखभाल करनी पड़ती है। इधर अभी अभी मैं भी नहा के नीचे पानी लेने के लिए आई थी, ताज़ा पूजा करनी है अभी उसी के लिए, गाय को रोटी देने के लिए। और अभी चाशनी भी बन के तैयार हो गई थी मम्मी की, इसमें मैंने मावा मिला दिया, पर उसकी वीडियो नहीं बना पाए जब ज़्यादा लेट हो गया वीडियो बनाने में। और चाशनी एकदम तैयार थी तो मावा एकदम से डालना पड़ गया, इसी वजह से फिर वीडियो नहीं बन पाई। अभी मावा इसमें खूब अच्छे से मिलाना है और जब मावा अच्छे से इसमें मिल जाएगा उसके बाद जो थाली और परात रखी हुई है इसमें इसकी चाशनी डाल देंगे। घी लगा दिया है मैंने इनमें नीचे, जिससे कि ये चिपकेगा नहीं, तो घी लगाना ही पड़ता है, नहीं तो फिर चिपकता है। घी मैंने लगा दिया था। अभी इसमें चाशनी को डाल के रख देंगे पंखे की हवा में, बहुत ही जल्दी से ये जम जाएगा कलाकंद। इसमें गोला भी डाल सकते हैं, पर हमने नहीं डाला। बहुत से ऐसा करते हैं कि व्रत में गोला नहीं खाते, तो शायद यहाँ पे भी ऐसा ही होता है, व्रत में गोला नहीं खाया जाता, इस वजह से नहीं डाला। वैसे दीदी तो पहले लौकी की लोज कह रही थी, फिर हमने नहीं बनाई, बच्चों को भी कम पसंद है, इसी वजह से नहीं बनाई। मिठाई बनाने का जो मोटा मोटा सा काम है वो आज ही ख़त्म हो जाएगा। कल तो बस पेड़े बनाने का रह जाएगा, पेड़े हम कल ही बनाएंगे। आज इतनी गर्मी भी नहीं है, कढ़ाई का काम करते हुए मन भी लग रहा है, ज़्यादा गर्मी होती तो मन नहीं करता, पर आज ज़्यादा सामान हमने इसी वजह से बनाया है क्योंकि मौसम ठंडा हो रहा है आज। अभी ये चाशनी बहुत ही अच्छे से हो गई थी टाइट टाइट सी, तो हमने इनको रिता दिया है थाली में, परात में। इनको अभी पंखे की हवा में रख देंगे तो ये जम जाएगा, उसके बाद फिर चाकू से इनको काट दूंगी।
अभी ये बहुत ही अच्छे से जम चुका है, एकदम टाइट हो गया है तो मैंने सोचा इसको काट लेते हैं, नहीं तो फिर काटने में मुश्किल हो जाएगी बाद में, फिर ज़्यादा ही टाइट हो जाएगा। तो ये जब थोड़ा सा मुलायम सा हो तभी अच्छे से कटता है, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, फिर इसमें चक्कू भी नहीं जा पाएगा। तो अभी इसके पीस कर लेते हैं काट के चक्कू से, और बहुत मेरा बहुत मन लगता है इसे काटने में, जब इसके चक्कू से हम पीस करते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। तो अभी इसके पीस करने के बाद मैं इनको उतार लूँगी। मैंने इनको उतार दिया था, उतारने में बहुत ही आसानी हुई, उतारने में इतनी मुश्किल नहीं हुई। मैंने इनको उल्टा करके हाथ मार दिया पीछे से तो बहुत ही आसानी से छूट गए ये, क्योंकि मैंने पहले इनमें घी लगा लिया था, घी लगाने से ये आसानी से निकल जाते हैं। तो अब इनको उठा के रख देंगे एक बर्तन में। जी, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और बस अभी अभी नहा के आई हूँ दूसरी बार, एक बार सुबह मैं नहा ली थी तो सोचा आप लोगों से बातें कर लेती हूँ थोड़ी सी पहले, और फिर आप लोगों को मिलूँगी थोड़ी देर के बाद, लुक चेंज हो जाएगा। जन्माष्टमी का ठीक से पता नहीं चल पा रहा, कुछ बोल रहे हैं मंगलवार की है, कुछ लोग बोल रहे हैं बुधवार की है। बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो रहा है इस बार तो पता ही नहीं चल पा रहा। हल्की हल्की सी बारिश भी पड़ने लगी, मौसम काफ़ी अच्छा हो गया था और बारिश पड़ते ही थोड़ा सा मौसम में चेंज हो जाता है। हमारी दीदी जी जा रही हैं नहाने के लिए, पर बारिश हो रही है, बाथरूम तक पहुंच पाना इन्हें मुश्किल हो जाएगा। इतनी गर्मी में भी इन पे बारिश में नहीं निकला जा रहा, तो फिर ये गर्मी गर्मी क्यों करती रहती हैं। ही तैयार हो गई जाने के लिए, पर अभी भी छज्जे के नीचे कोई जाएगी। <laughs> मान जा, क्या है? मिर्च नहीं बनाई तोरी बनाई, मिर्च नहीं बनाई तोरी बनाई। हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Mast Family Vlogs में। आज थोड़ा सा लेट हो गई हूँ बात करने में, टाइम ही नहीं मिला आज। पता नहीं आज कैसे व्रत का सामान मैंने बनाया है सुबह में, सुबह से ही काम ज़्यादा हो रहा था तो इसी चक्कर में आप लोगों से बातें नहीं हो पाई, अभी कर रही हूँ। सब्जी बन गई है, दूध भी उबल चुका है, अब रोटी बनानी है। एक बार जोत लगा के आ जाती हूँ पहले, उसके बाद फिर रोटी बनाऊंगी। गर्मी लग रही है। जोत भी लगा ली है, इधर सब्जी बन गई है। आज बनाई है तोरी, मम्मी बना रही है मिर्च का अचार, उसी की तैयारी कर रही हैं। पहले कढ़ाई में तेल डाल लिया है, जब तेल पक जाएगा तो गैस बंद करके इसमें मसाले डाल देंगे, सौंफ, राई, हल्दी, ये सब। और इनको डालने के बाद फिर इनमें मिर्च ऐड कर देंगे। उस मिर्च को थोड़ी देर के लिए चलाना है जब तक कि इनमें मसाला ना जाए, और बस फिर मिर्च का अचार बनकर तैयार हो जाएगा। ऐसे ही बनाया जाता है, गैस नहीं चलानी फिर बाद में, ऐसे ये ख़राब भी नहीं होता, काफ़ी दिनों तक चल जाता है।
फ्रेंड्स, इस वीडियो कर लेती हूँ यहीं पर एंड। अगर वीडियो ज़रा सी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, मुझे कमेंट भी, और थोड़े से नाम है जो लेने हैं मुझे, अभी यही याद थे मेरे, वही ले लेती हूँ। राकेश सिंह जी हैं, उनके बेटे का बर्थडे है बारह अगस्त का, मयंक का। हैप्पी बर्थडे मयंक, आपको जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बारह अगस्त का ही है खुशी का बर्थडे। नेहरा जी की बेटी हैं खुशी, उनका बर्थडे भी बारह अगस्त का ही है। हैप्पी बर्थडे बेटा, आपको जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हेमलता जी है मथुरा से, वो भी रोज़ कमेंट करती हैं। थैंक यू सो मच आप सबका। और इस वीडियो को मैं कर लेती हूँ यहीं पर एंड। मिलूँगी कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ। बहुत, कल बहुत ही अच्छा व्लॉग आएगा, देखिएगा ज़रूर एंड तक। तो मिलती हूँ कल आप लोग को एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। हैप्पी जन्माष्टमी मेरी सभी फैमिली को। दो दिन की जन्माष्टमी है तो दोनों दिन ही हैप्पी जन्माष्टमी। जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं सबको।